नमस्कार, आप देख रहे हैं saugandh tv और मैं हूं आपके साथ Aastha Tiwari. King of pop Michael Jackson के डांस की दुनिया दीवानी आज भी है। भले ये सितारा हमारे बीच नहीं है, मगर आज भी उनकी डेथ एनिवर्सरी के दौरान उनको हर कोई याद कर रहा है, क्योंकि उनकी मौत उनके प्रशंसकों के लिए एक सदमे से कम नहीं थी। सब हैरान परेशान थे और इस बात पर यकीन करने तक को राजी नहीं थे कि michael अब इस दुनिया को अलविदा कह चुके हैं। मगर इन सब के बीच एक सच शायद जिससे आज भी आप अनजान होंगे। जी हाँ, michael जीने की इतनी चाह रखते थे कि वो डेढ़ सौ साल जीने के लिए वह बारह डॉक्टर की टीम को अपने साथ रखते थे। क्या था पूरा किस्सा, देखिए इस रिपोर्ट में। जीने की चाह रखना एक बात है, मगर जीने की चाह को अपनी रूह में जिंदा कर एक ख्वाब को पैदा कर उस पर काम में लग जाना। इतना ही नहीं, डेढ़ सौ साल जीने के लिए डॉक्टर के पहरे को अपने इर्द गिर्द रखना, क्या वाकई कोई ऐसा कर सकता है? शायद आप कहेंगे नहीं, मगर ऐसा सच है। आज से ठीक तेरह साल पहले हॉलीवुड का वो फेमस सितारा जिसकी दीवानी दुनिया आज भी है, भले उस सितारे को गए हुए तेरह साल हो गए हैं, मगर इस सदमे को आज तक उनके प्रशंसक भुला नहीं पाए हैं। हम बात कर रहे हैं michael jackson की। वक्त था दो बजकर छब्बीस मिनट का, तारीख थी पच्चीस जून दो हज़ार नौ। सामान्य दिन की तरह यह भी दिन गुजर रहा था, मगर तभी अचानक एक खबर आती है और यह दिन गम में तब्दील हो जाता है। वेबसाइट पर खबर आई कि king of pop Michael Jackson नहीं रहे। खबर आते ही मानो सन्नाटा छा गया। कई लोग सड़कों पर ही बेहोश होने लगे। पूरे लॉस एंजलिस का खुशनुमा माहौल मातम के मंजर में तब्दील हो गया। चंद मिनटों में ही Google, Twitter, Wikipedia user traffic से क्रैश हो गए। दुनिया भर के लोग जानना चाहते थे कि डेढ़ सौ सालों तक जीने की चाह रखने वाले michael jackson अचानक महज पचास साल की उम्र में कैसे मर सकते हैं। ये बात किसी के लिए यकीन करने वाली नहीं थी, मगर उनकी डेढ़ सौ साल जीने की चाह कहीं ना कहीं उनकी मौत का कारण बनकर के सामने आई। रिपोर्ट के मुताबिक michael ने दवाइयों का ज्यादा हैवी डोज ले लिया था, जिसके चलते उनकी हृदय की धड़कन रुक गई और michael ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया था। आपको यह बात जानकर हैरानी होगी कि वो डेढ़ सौ साल से ज्यादा जीने चाह में उन्होंने अपने ही घर में बारह पर्सनल डॉक्टर्स की टीम रखी थी, जो उन्हें दवाइयाँ और सही डाइट देते थे।
बताते चले कि michael का खाना भी पहले लेबोरेटरी में टेस्ट होता था, फिर वो उसे खाते थे। जिस समय उनकी मौत हुई तब भी उनके पर्सनल डॉक्टर कोनराड मुरे उनके साथ होबली हिल्स लॉस एंजलिस में थे। michael को नींद न आने पर कई ड्रग डोज दिए गए थे जिससे वो जल्दी सो सके। कुछ समय बाद डॉक्टर ने michael को कमरे में बेसुध पड़े देखा तो तुरंत उन्हें सी पी आर दिया, लेकिन इससे कोई फायदा नहीं मिला। उन्हें तुरंत रोनाल्ड रीगन यानी कि U C L A medical centre ले जाया गया। करीब दो घंटे की कोशिश के बाद दोपहर दो बज के छब्बीस मिनट पर उन्हें मृत घोषित कर दिया गया। michael के प्रशंसक उनको किस तरीके चाहते थे इस बात से ही साबित हो गया था जब michael jackson की मौत के सदमे में तेरह लोगों ने आत्महत्या कर ली। सुसाइड प्रिवेंशन हॉटलाइन में उनकी मौत के अगले ही दिन ऑस्ट्रेलिया में पचास कॉल किए गए थे। वो लोग इतने सदमे में थे कि आत्महत्या करना चाहते थे। हॉटलाइन के सी ई ओ डॉन ओनील ने एक इंटरव्यू में बताया था कि उनके पास अचानक कॉलर बढ़ गए। संदिग्ध हालातों में हुई मौत का सही कारण पता लगाने के लिए पुलिस और डॉक्टर्स को महीने लग गए। पोस्टमार्टम के लिए michael का दिमाग निकालकर उसकी जांच की गई थी। घर वाले फ्यूनरल करना चाहते थे, लेकिन दो महीने तक कोई नतीजा नहीं निकल पाया। ऐसे में परिवार वाले michael का शव बिना उनके दिमाग के ही दफनाना चाहते थे। हालांकि लोगों के समझाने के बाद परिवार वाले भी इंतजार करने के लिए राजी हो गए थे। फिर सोने के ताबूत में जो है michael jackson के शव को दफनाया गया था। लेकिन आज तेरह साल बीत जाने के बाद भी michael jackson को कोई भुला नहीं पाया है। और इस बात को सुनकर आप भी हैरान होंगे कि अपनी मौत के दस साल बाद सबसे ज़्यादा अपने गानों पे लोगों को फिदा करने वाले michael jackson ने सबसे ज़्यादा दुनिया में कमाई करने वाले सितारे बने थे।
आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।